your hub for accurate, timely, actionable information. Seasoned investor or novice, we've got you covered. Welcome to FundCode.
नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल fund code पर। आज हम बात करेंगे Moil Limited के शेयर के बारे में। Moil Limited के शेयर की कीमत में हाल ही में कुछ बदलाव हुए हैं। इसकी कीमत 278.70 रुपये है और इसमें 21.00 रुपये की कमी आई है, जो कि 7.01% की कमी है। अब हम बात करते हैं Moil Limited की ताज़ा खबरों के बारे में। पहली खबर है कि मोल ने जुलाई 2023 में 1.20 लाख टन मैंगनीज अयस्क का उत्पादन किया, जो पिछले वर्ष की तुलना में 71% की वृद्धि दर्ज करता है। दूसरी खबर है कि मोल ने हाल ही में गुजरात मिनरल कॉरपोरेशन के साथ एक संयुक्त उद्यम कंपनी बनाने के लिए समझौते को मंजूरी दी है। Moil Limited का व्यापारिक मॉडल भी काफी रोचक है। यह एक मिनिरत्न राज्य स्वामित्व वाली मैंगनीज अयस्क खनन कंपनी है, जिसका मुख्यालय नागपुर, भारत में है। इसकी बाजार हिस्सेदारी 50% है और यह वित्तीय वर्ष 2008 में भारत में मैंगनीज अयस्क का सबसे बड़ा उत्पादक था। अगर हम ब्रोकर रेटिंग की बात करें तो इसकी रेटिंग में कुछ अस्थिरता देखने को मिली है। कुछ ब्रोकर्स ने इसे खरीदने की सलाह दी है, जबकि कुछ ने इसे बेचने की सलाह दी है। Moil Limited के मूलभूतों की बात करें तो इसकी वार्षिक आय 1341.65 करोड़ रुपये है और वार्षिक शुद्ध लाभ 241.7 करोड़ रुपये है। इसकी वार्षिक कीमत लाभ अनुपात 23.2 है। तकनीकी विश्लेषण के हिसाब से Moil Limited के शेयर में निवेश करने से पहले विभिन्न तकनीकी संकेतकों जैसे कि मूविंग एवरेजेस, ओसिलेटर्स और पिवोट्स का ध्यान रखना महत्वपूर्ण है। आज की गतिविधि के कारण Moil Limited के शेयर में गिरावट आई है क्योंकि कंपनी ने मैंगनीज अयस्क की कीमतों में 5% की वृद्धि की है, जिसके कारण शेयरों में 6% की वृद्धि हुई। Moil Limited के शेयरधारक पैटर्न की बात करें तो प्रमोटर्स की होल्डिंग अब भी 64.68% है। एफ FPI ने अपनी होल्डिंग्स को 5.72% से घटाकर 4.71% कर दिया है। Moil Limited के प्रतिस्पर्धी कंपनियों के साथ तुलना करने पर इसकी कुछ प्रमुख प्रतिस्पर्धी हैं 20 माइक्रॉन्स, आशापुरा मिनीचम, एसी इंडस्ट्रीज और रुमा कोक और कोल इंडिया लिमिटेड। अंत में Moil Limited की तुलना इसके सूचकांक से करने पर इसकी प्रदर्शन की तुलना इसके सूचकांक से अच्छी रही है। धन्यवाद दोस्तों। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक और सब्सक्राइब करें और अगर आपके पास कोई प्रश्न है तो कृपया नीचे कमेंट करें। धन्यवाद।
Before you go, though, we've got some fantastic recommendations for you. If you're into stock market news and updates, you're going to love these picks.